तो हेलो एवरीवन, लास्ट वीडियो में हम लोग ने क्या किया था, हम लोग ने क्वेश्चन नंबर सिक्स तक एक्सरसाइज नंबर 5.3 का कंप्लीट किया था। आज का जो वीडियो है यहाँ पे हम लोग उसके आगे क्वेश्चन फाइव सॉल्व करने वाले हैं और इन क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है कुछ अलग तरीके के हैं, इनको अच्छे तरीके से समझने भी वाले हैं, ठीक है। तो इन सारी चीजों को समझने के लिए बने रहे वीडियो के एंड तक। तो कैसे आप सभी लोग, I hope you are fine. तो मैं नौशाद स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials पर। सबसे पहले मैं आपको भी बता दूं कि अभी तक आपने मुझे मेरा इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो नहीं किया हुआ है तो यहाँ पे जाके आप मुझे सिंपली फॉलो कर सकते हैं। दूसरी चीज, अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हुआ है दोस्तों, यहाँ पर जाके आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, क्योंकि वहां पर बहुत सारे फॉर्मूलेज, बहुत सारे नोट्स आपके लिए अवेलेबल है जो आपके प्रिपरेशन में, मतलब आपके नोट प्रिपरेशन में बहुत ज्यादा हेल्पफुल होंगे, ठीक है। और तीसरी चीज, अभी तक आपने हमारा JR Tutorials का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया तो फटाफट से जाके प्ले स्टोर पर जाके डाउनलोड कर लो दोस्तों, क्योंकि फ्यूचर में उसके ऊपर बहुत सारे बेहतरीन वीडियो आने वाले और वो आपके अलग अलग एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए हेल्पफुल होंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो जो हमारा कौन सा लेक्चर नंबर फोर है और हमारे चैप्टर नंबर फाइव का, जहां पे हम लोग एक्सरसाइज नंबर 5.3 की कंटिन्यूटी, मतलब उसके आगे ये क्वेश्चंस देखने वाले हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। हम लोग क्या देखने हैं, इक्वेशन ऑफ लाइन। यहां पर हमें सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, find the equation of the line having inclination of 135 degree and making x intercept 7। आप लोगों को मैंने इंटरसेप्ट का मतलब समझाया था, किस तरीके से इंटरसेप्ट का हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यहां पर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एक्स और वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम बना लेंगे तो ज्यादा क्लियर होगा। मान लो ये मेरी लाइन है, ये मेरी एक, ये कौन सी लाइन हो गई, वाई एक्सिस, और दूसरी लाइन मैंने बना ली एक्स एक्सिस, ठीक है। अब मुझे क्या बोला हुआ है कि मेरी जो लाइन है ना वो पास हो रही है, किस पॉइंट से पास हो रही है, एक्स, एक्स इंटरसेप्ट कितना है, सेवन, मतलब जो लाइन आएगी ऐसे करके वो एक्स एक्सिस पर सेवन पे इंटरसेक्ट कर रही है और साथ ही साथ उसका इंक्लिनेशन दे दिया हुआ कितना डिग्री, एक्स एक्सिस के साथ जब भी इंक्लिनेशन दिया रहेगा वो एक्स एक्सिस के साथ एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दिया होता है, तो मतलब 135 डिग्री पे वो आकर मिल रहा है। तो मान लो ये लाइन है ऐसे करके, क्या है ये लाइन है, तो देखो इसका एंगल 135 डिग्री के आसपास ही रहेगा, ऐसे करके जा रही है लाइन एक्स एक्सिस के साथ, राइट है। और इंटरसेक्ट कहां पे कर रही है, हाँ, इसका एक्स इंटरसेप्ट कितना दिया अपने को, एक्स इंटरसेप्ट हमें दिया हुआ है सेवन, मतलब ये यहां पे इंटरसेक्ट कर रही है ना, वो पॉइंट क्या है सेवन है। तो ये क्या हो जाएगा, पॉइंट क्या हो जाएगा सेवन कॉमा जीरो, ठीक है। अब देखो अपने पास दो चीजें हैं, एक है अपने पास एंगल है और दूसरा है कि अपने पास एक पॉइंट है। तो एंगल से मैं स्लोप निकाल सकता हूँ, राइट, और दूसरी चीज मेरे पास क्या है, एक पॉइंट है, तो स्लोप पॉइंट फॉर्म का इस्तेमाल करूंगा और इसका equation of line find out कर लूंगा। चलो देखते हैं कैसे फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर मैं सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर मैं डायग्राम मैंने जो बनाया उसको थोड़ा लिख देता हूँ उसके ऊपर सारी चीजें, जैसे कि ये क्या है मेरा एक्स एक्सिस है, वर्टिकल वाली क्या होती है वाई एक्सिस है, ओके। अब स्लोप निकालेंगे किसका, इस जो लाइन जो हमारी जा रही है ना उसका स्लोप निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, ओके, यहां पर हम लोग को पता है स्लोप कैसे निकालते हैं। स्लोप is equal to दो फॉर्मूला अपने पास, x two minus x one upon sorry y two minus y one upon x two minus x one, और दूसरा slope is equal to what tan theta. तो यहां पर मैं कौन सा लिखूंगा, मेरे पास एंगल दिया हुआ है तो slope is equal to what tan theta, तो m is equal to what tan theta, tan 135। अब tan 135 ये कैसे फाइंड आउट करेंगे, बहुत इजी है, अलाइड एंगल लगाएंगे। देखो कैसे, यहां पर मैं एक्स एंड वाई एक्सिस वापस से बनाता हूं। अब आपको पता है all स्टूडेंट टेक कॉफी, ऐसे करके याद किया था अपन ने। यहाँ पे ए फॉर ऑल, यहाँ पे फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होता है, चार के छह के छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। सेकंड क्वाड्रेंट में कौन, एस फॉर साइन और उसका रेसिप्रोकल कौन होता है, कोसेक, यहाँ पे कोसेक पॉजिटिव होता है। इसके बाद टेन एंड कॉट, यहाँ पे टेन एंड कॉट पॉजिटिव होते हैं, यहाँ पे कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं। अब देखते हैं हमारा टेन 135 एंगल कहाँ पे आएगा। तो देखो यहाँ पर मैं एक एक है ना लाइन लेता हूँ, यहाँ पे ये देखो ये एंगल है 135 डिग्री का, ठीक है। अब 135 डिग्री देखो ऐसे आएगा, राइट। इसको मैं साथ ही साथ ऐसे भी लिख सकता हूं, पाई माइनस फोर्टी फाइव लिख सकता हूं, क्योंकि देखो 135 जो एंगल है, 135 जो एंगल है वो कुछ ऐसा रहेगा। ये जो एंगल है ना ये, इसको इस लाइन के लिए मैं सिंपली इस एंगल को पाई माइनस फोर्टी फाइव भी लिख सकता हूं, ठीक है। समझ में आ रहा है ये चीज? तो मैं इसको वही करने वाला, मतलब क्या, सिंपली 180 माइनस मैंने 45 लिखा हुआ है, तो रिप्लेस कर दो उस चीज को यहाँ पे और सॉल्व कर दो। देखो कैसे, tan पाई माइनस फोर्टी फाइव, ठीक है। अब देखो tan pi minus forty five कौन से डिग्री, कौन से इसमें क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट में। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा tan नेगेटिव होता है, पॉजिटिव कौन होता है, साइन और कोसेक। तो tan क्या हो जाएगा, सिंपली नेगेटिव, और जो एंगल है ना, जो हमने थीटा यहाँ पर लिखा पाई माइनस थीटा के टर्म में, तो वो सिंपली आगे आ जाएगा। इस तरीके से आपका वैल्यू आ गया। अब आपको पता है tan 45 की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, तो हमारा वैल्यू कितना आ गया, माइनस वन। हमें एम मिल गया, स्लोप मिल गया। अब हमारे पास क्या है, इसका स्लोप है, इसका स्लोप है कितना है, m is equal to minus one, और हमारे पास एक पॉइंट है इस लाइन के ऊपर, इस लाइन के ऊपर कहीं पर भी एक पॉइंट मिल गया हम लोग को, क्या मिल गया, एक पॉइंट मिल गया, तो सिंपली हम लोग को आंसर मिल जाएगा। तो कैसे, इक्वेशन ऑफ लाइन क्या फाइंड कर रहे हैं हम लोग, इक्वेशन ऑफ लाइन बाय किसका इस्तेमाल करेंगे, slope point form, right, slope point form. अब मेरे पास स्लोप है, मेरे पास पॉइंट है, तो क्या होता है formula, y minus y one equal to m into x minus x one. हमारे पास y1 है, देखो यहाँ पर दो एक पॉइंट दिया हुआ है, तो इसको x1 ले लो, इसको y1 ले लो, सिंपली पुट कर दो, तो y minus y one is what, zero is equal to m is what, minus one. यहाँ पे क्या x की वैल्यू कितनी है, सेवन माइनस, सॉरी x की वैल्यू क्या है, कुछ भी नहीं है, x को वैसे रखना है, माइनस सेवन। अब माइनस वन से जब मैं अंदर मल्टीप्लाई करूंगा तो माइनस एक्स होगा और प्लस सेवन होगा, तो minus x plus seven y equal to minus x इस साइड आ जाएगा तो क्या जाएगा, x plus y equal to seven is required equation of line, is required equation of line. इस तरीके से आपको फाइंड करना है, ओके। अब इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन आपको मिल गया तो आप फाइंड आउट कर सकते हैं दोस्तों, एंगल्स बस डिफर कर सकते हैं, बाकी सारी चीजें यही फॉर्मेट में रहेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन पर, जहां पे हम लोग को बोला हुआ है x intercept and y intercept की वैल्यू फाइंड आउट करो। बहुत इजी फॉर्मेट, देखो हम लोग को एक क्वेश्चन दिया हुआ है, सबसे पहले चेक करना ये कौन सा फॉर्मेट है। देखो एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट का जिक्र एक ही फॉर्मूले में होता है, जहां पे हम लोग पढ़ते हैं डबल इंटरसेप्ट फॉर्म। तो इसको सबसे पहला क्वेश्चन लिखेंगे, क्या है, x upon three plus y upon two equal to one, right. अब अब समझो मैं यहां पर लिखता हूं कौन सा, डबल इंटरसेप्ट फॉर्म। तो यहां पर मैं लिख दिया यूज कंपेयरिंग विद, क्या लिखूंगा, कंपेयरिंग विद, किससे कंपेयर करने वाला दोस्तों, डबल इंटरसेप्ट फॉर्म। वो क्या होता है, x by a plus y by b equal to one. अब कंपेयर कर दो, यहाँ पे वन है वन है, यहाँ पे वाई है वाई है, यहाँ पे एक्स है एक्स है। तो ए की जगह पे क्या है थ्री एंड बी की जगह पे क्या है टू। तो ये मेरा एक्स इंटर ए इंटर मतलब एक्स इंटरसेप्ट कितना हो जाएगा थ्री एंड वाई इंटरसेप्ट कितना हो जाएगा टू, सॉरी वाई इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा सिंपली टू हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ b is equal to what two. यहाँ पे आप लिख सकते हो सिंपली एक्स इंटरसेप्ट और वही हमारा क्या होता है ए होता है। इधर लिख दो वाई इंटरसेप्ट, वही हमारा क्या होता है बी होता है। इस तरीके से हमारा आंसर आ गया, ठीक है। होप ये ये दोनों क्वेश्चन मतलब ये दोनों वैल्यूज किस तरीके से आपको समझ में होगी। अब इसमें देखना है, इसमें हम लोग को डायरेक्ट फॉर्मेट नहीं दिया हुआ, क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इसको वहां पर भेजेंगे। कैसे भेजेंगे, चलो यहां पर मैं लिखकर दिखाता हूं आपको। सी वाला क्वेश्चन है two x minus three y plus twelve equal to zero, right. अब मैं क्या करूंगा, सबसे पहला स्टेप क्या होगा दोस्तों, गेस करो फटाफट से। देखो प्लस ट्वेल्व है यहाँ पे, वहां जाएगा तो माइनस ट्वेल्व, तो two x minus three y equal to minus twelve, right है। अब मैं क्या करूंगा, पूरे के पूरे लाइन को मैं क्या करूंगा, पूरे के पूरे इक्वेशन को माइनस ट्वेल्व से डिवाइड कर दूंगा, ताकि यहां पर क्या हो जाए प्लस वन। देख रहे हो मेरा फॉर्मेट क्या होना चाहिए, x upon a plus y upon b equal to ये वन है, माइनस वन नहीं है। तो मुझे वहां पर क्या चाहिए, वन चाहिए। तो मैं पूरे इक्वेशन को किससे डिवाइड करूंगा, मैं सिंपली इसको minus twelve minus twelve and minus twelve से डिवाइड कर दूंगा। इसको माइनस ट्वेल्व से डिवाइड किया तो वन मिल गया। अब देखो इसको माइनस ट्वेल्व से डिवाइड किया तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, सिंपली प्लस थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यहाँ पे क्या जाएगा वाई बाय फोर। इसको डिवाइड करेंगे तो माइनस को ऊपर रहने की जरूरत नहीं है दोस्तों, इसको उधर पे रखो। टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो यहाँ पे सिक्स आ गया, तो एक्स अपॉन माइनस सिक्स आया ना कि सिक्स आया, इस चीज का ध्यान देना, ठीक है। अब हम लोग लिखेंगे कंपेयरिंग विद, किससे कंपेयर करने वाले, double intercept form. Comparing with किससे कंपेयर कर रहे हैं, x upon a plus y upon b equal to one. तो ए की वैल्यू कितनी मिल गई, ए इक्वल टू, ए की वैल्यू कितनी मिल गई हम लोग को माइनस सिक्स, कितनी मिल गई माइनस सिक्स। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ a equal to minus six and b equal to what four, right. अब ए क्या है मेरा एक्स इंटरसेप्ट, तो इसके साइड में लिख दो एक्स इंटरसेप्ट, और बी मेरा क्या है, बी मेरा वाई इंटरसेप्ट, तो यहाँ पे लिख दो वाई इंटरसेप्ट। इस तरीके से आपका सोल्यूशन मिल गया। अब कैसा भी क्वेश्चन आएगा आपको, आपको समझ में आ गया किस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। मतलब ये एक्स इंटरसेप्ट वाई इंटरसेप्ट होता क्या है कि ये जो लाइन जो हम लोग की है वो एक्स एक्सिस पर माइनस सिक्स वाले पॉइंट पे इंटरसेक्ट करके जाएगी और वाई एक्सिस पर फोर वाले पॉइंट पे इंटरसेक्ट करके जाएगी, यही होता है इंटरसेप्ट, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम लोग आगे वाले क्वेश्चन पे, जहां पे हम लोग को बोला है इक्वेशन फाइंड करो। किसका इक्वेशन फाइंड करना है, containing the point three comma four and making intercept on, making equal intercept on the coordinate axis. तो यहां पर इक्वल इंटरसेप्ट बोला हुआ ना, ये चीज इसका ध्यान देना, इक्वल इंटरसेप्ट का बहुत ज्यादा यूज है यहाँ पर। देखो सबसे पहले इक्वल इंटरसेप्ट को समझते हैं। यहां पर मान लो मैंने एक्स एंड वाई एक्सिस बना ली, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिखा वन टू थ्री फोर, यहाँ पे लिखा वन टू थ्री फोर। देखो इक्वल इंटरसेप्ट मतलब क्या, कोई भी लाइन है ना, कोई भी लाइन पास होगी ना तो वाई एक्सिस पे कट करेगी टू पे और एक्सिस पे कट करेगी टू पे, या फिर वन पे वन पे, या फिर थ्री पे थ्री पे, या फिर फोर पे फोर पे, ऐसे करके। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट बोल दिया कि उसका एक पॉइंट क्या है, थ्री कॉमा फोर है, कंटेनिंग the point three comma four, एक पॉइंट पता चल गया है, तो वो हम लोग उस हिसाब से देखेंगे। बस इसका मतलब इक्वल इंटरसेप्ट मतलब क्या कि ये एक्स एक्सिस पे भी सेम पॉइंट पे कट करेगी और वाई एक्सिस पे भी सेम पॉइंट पे कट करेगी, मतलब वन और वन, टू और टू, ऐसा करके, ठीक है। अब दूसरी एक और चीज देखो क्या हो सकता है, दूसरा एक और चीज क्या हो सकता है कि कि वो लाइन जो है ना पास हो रही है किसमें से, इसमें से पास हो रही है, कहां से, ओरिजिन में से। ये ओरिजिन में भी तो सेम इंटरसेप्ट होता है कि नहीं, दोनों के दोनों जीरो होते हैं, राइट। तो हमारे पास दो केसेस है और दोनों केसेस को हम लोग को समझ के सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इस चीज को रफ करता हूं और आपको मैं आगे के लेकर चलता हूं। यहाँ पर हमें क्या बोल दिया हुआ है कि इक्वेशन ऑफ लाइन फाइंड करना है जो एक पॉइंट किससे पास हो रहा हो, थ्री कॉमा फोर से। तो पॉइंट लिख देते हैं सबसे पहले, ए हमें क्या दिया हुआ है, थ्री कॉमा फोर। दूसरा इक्वल इंटरसेप्ट बनाना तो केस वन लिखेंगे। केस वन क्या होगा कि हमारा सिंपल हम लोग जिसमें क्या अप्लाई कर देंगे हमारा डबल डबल इंटरसेप्ट फॉर्म। तो यूजिंग या फिर applying double intercept form, double intercept form, double intercept form apply करेंगे, क्या हो जाएगा, x upon a plus y upon b equal to one. अब क्या बोला हुआ है, मेकिंग इक्वल इंटरसेप्ट, मतलब a और b दोनों की वैल्यू क्या रहेगी, इक्वल, यहां पे लिख देते हैं, but a equal to b, ये अपने को गिवन है, राइट। देयरफॉर, और एक और चीज अपने क्या दिया हुआ है, पॉइंट दिया हुआ है, तो हम लोग x और y की जगह पर सिंपली ये पॉइंट पुट कर देंगे तो हम लोग को a, a के टर्म में सारे का सारा चीज मिल जाएगा। तो कैसे, यहाँ पे a लिखा हुआ है थ्री कॉमा फोर, सिंपली मैं इसको रिप्लेस करता हूँ x comma y के साथ, यहाँ पे पुट कर देता हूँ। तो यहाँ पे लिखूंगा मैं थ्री अपॉन ए को मैंने a ही रखा, प्लस y, y क्या है मेरा फोर अपॉन ए, b किसको इक्वल है, a को, तो मैं सिंपली इसको रिप्लेस करके a लिखता हूँ इक्वल टू वन। समझ में आया मैंने क्या किया, b को हटाया, a को पुट कर दिया। ओके, अब देखो बेस सेम है, क्या है, बेस सेम है, तो बेस को क्या करेंगे, एक बार लिखेंगे, ऊपर वाले ऐड कर देंगे, तो क्या हो जाएगा simply seven by a equal to one, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी सेवन। अब ए सेवन मतलब क्या है, बी भी सेवन है, राइट है, ए सेवन है मतलब बी भी सेवन है, तो हमारा इक्वेशन ऑफ लाइन क्या बन जाएगा, सिंपली इसमें पुट कर दो वापस से, इसमें हम लोग क्या करेंगे, पुट कर देंगे। अब क्या हो गया, x upon seven plus y upon seven equal to one, और सेवन से पूरे इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दो, x plus y equal to seven is required equation of line. समझ में आया क्या किया हम लोग ने, रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ लाइन। सबसे पहले हम लोग ने क्या किया, हम लोग ने हमारा स्लोप डबल इंटरसेप्ट फॉर्म लिखा। डबल इंटरसेप्ट फॉर्म में हम लोग ने क्या किया, हम लोग को पता है ए और बी की वैल्यू क्या है, इक्वल, तो यहाँ पर ए को वैसे रखा, बी को रिप्लेस किया, साथ ही साथ इसका इस्तेमाल हम लोग को बाद में पढ़ने वाले, इसलिए इसको, इसको इक्वेशन नंबर वन डाल दिया। अब एक्स और वाई की वैल्यू हमें पता है, क्योंकि देखो इसमें ना एक जो लाइन जो जा रही है ना उसका एक पॉइंट हमें पता है क्या, थ्री कॉमा फोर में से वो पास हो रही है, तो हम लोग को एक पॉइंट पता था, यहाँ पर थ्री कॉमा फोर मैंने थ्री और फोर पुट कर दिया। पुट करने के बाद ए बी की वैल्यू रिप्लेस करने के बाद मुझे ए की वैल्यू मिल गई सेवन। ए सेवन वाला मतलब क्या है, बी बी सेवन है, क्योंकि दोनों इक्वल है।
अब मैंने को क्या फाइंड करना है, इक्वेशन ऑफ लाइन। तो ये डबल इंटरसेप्ट फॉर्म में मेरे को ए भी मिल गया, बी भी मिल गया, पुट किया, सिंप्लीफाई किया तो मुझे x plus y equal to seven equation of line मिल गए। अब केस टू क्या होगा कि वो जो लाइन है ना ओरिजिन में से पास हो रही है, किससे पास हो रही है, ओरिजिन में से। तो यहाँ पे लिखता हूँ case two, the line is passing from, the line is passing from origin, origin, ठीक है। अब वो लाइन जो ओरिजिन में से पास हो रही है तो किस तरीके से देख सकते हैं, देखो आप सोच रहे हैं कि लाइन इस तरीके से जाएगी, ठीक है। तो पहले देखते हैं पॉइंट्स क्या हमारे पास, थ्री कॉमा फोर। तो थ्री कॉमा फोर कहां पे आता है दोस्तों, देखो x की वैल्यू थ्री, y की वैल्यू फोर, मान लो यहाँ पे कहीं पे आ रहा है, तो ये थ्री कॉमा फोर। अब लाइन देखो ये थ्री कॉमा फोर में से मेरी लाइन पास हो रही है क्या, ओरिजिन में से भी पास होनी चाहिए, साथ ही साथ थ्री कॉमा फोर में से भी पास होनी चाहिए, हो रही है क्या, नहीं। तो इसको क्या करूंगा, सिंपली मैं यहां से हटाऊंगा और यहां से पास कर दूंगा। देखो कैसे, इस तरीके से मेरी लाइन पास हो रही है। तो मुझे देखो, मुझे क्या बोला है क्वेश्चन में कि मेरी जो लाइन है वो कहां से पास हो रही है, ओरिजिन में से एंड थ्री कॉमा फोर। ये दूसरा केस है, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, मैं टू पॉइंट फॉर्म डालूंगा और मेरा इक्वेशन ऑफ लाइन आ जाएगा। देखो कैसे, मेरे पास दोनों पॉइंट है, इसको ले लो x two comma x one comma y one, x one comma y one, और दूसरे वाले को ले लो x two comma y two, right, x two comma y two, ठीक है। अब देखो इक्वेशन ऑफ लाइन क्या आ जाएगा, equal equal x minus x one upon x one minus x two, y minus y one upon y one minus y two, right है। X वैसे रखेंगे, एक्स वन कितना है मेरे पास, एक्स वन है मेरे पास जीरो, जीरो माइनस कितना हो जाएगा थ्री, y minus zero, zero minus कितना हो जाएगा यहाँ पे फोर। सिंप्लीफाई करते हैं इसको फटाफट से, x minus zero कितना होता है, x upon minus three, y upon minus four, इधर माइनस फोर, देखो minus minus cancel, four x equal to three y, या फिर सिंपली मैं इसे four x minus three y equal to zero भी लिख सकता हूँ। यही है मेरा रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ लाइन। तो दो कंडीशन मिलेंगे, एक इक्वेशन ऑफ लाइन हमें क्या मिल सकता है, x plus y equal to seven, जहां पे हमारा क्या होगा कि ये ना सिंपली ओरिजिन के ऊपर से ऐसे करके पास हो रहा है, पॉइंट कौन सा हो सकता है थ्री कॉमा फोर। दूसरा केस क्या हो सकता है कि जो लाइन है ना, जिसमें देखो इसमें भी तो इक्वल इंटरसेप्ट होता ही कि नहीं होते, तो लाइन मेरी कहां से पास हो रही है, ओरिजिन में से, जहां पे ए और बी की वैल्यू क्या है सेम। अब यहाँ पर हम लोग जीरो जीरो पुट करते ना दोस्तों, थोड़ा गड़बड़ हो जाता है, इसके लिए हम लोगों ने डबल इंटरसेप्ट का डबल इंटरसेप्ट फॉर्म का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि क्या होता है x upon a is what infinity, यहाँ पर जीरो डालेंगे, y upon zero is what infinity. तो सिंपली इस केस में हम लोग किससे सॉल्व करते हैं, हम लोग सॉल्व करते हैं किससे, हम लोग डबल इंटरसेप्ट फॉर्म को यहाँ पर हम लोग सॉल्व करते हैं equation of line by two point form, equation of line by two point form से सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब ये आपको क्लियर है। यहां पर हम लोगों ने दो केसेस पढ़े, इसके जस्ट ऊपर वाला जो क्वेश्चन है ना सेम टू सेम इसी की तरीके का है। आपको क्या करना है, सिंपली सेम वे में आपको सिंप्लीफाई करना है। पहला होगा कि वो पॉइंट में से पास हो रहा है, सेकंड होगा कि वो ओरिजिन में से पास हो रहा है। इसको दिमाग पर डाल के चलना है, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम लोग एक और नए क्वेश्चन पे, जहां पे हम लोग को बोला हुआ है कि find the bisectors, find the perpendicular equation of the perpendicular bisector of a side, जहां पे हम लोग को साइड दे दिया हुआ है। अब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर सबसे पहले आपको पता होना चाहिए। मान लो मेरे पास एक ट्रायंगल है, क्या है ट्रायंगल, इसका मुझे क्या चाहिए, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर चाहिए, ठीक है। अब देखो सबसे पहले क्या होगा कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कुछ इस तरीके का हो, ठीक है। तो ये इधर से पास हो। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का काम क्या होता है, सिंपली ये जो लाइंस होते हैं ना, ये मान लो ये ए है, ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो क्या करेगा, ए बी को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगा। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कुछ ऐसा करता है। तो यहाँ पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बोला हुआ है दोस्तों, तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमारा सेम टू सेम ऐसे ही कुछ तो भी करेगा, राइट। ओके, अब यहाँ पर एक और चीज देखो, यहाँ पर सेम टू सेम यहाँ पे हम लोग को इसको सॉल्व कैसे करना है, देखो सिंपल है। मैं सबसे पहले ए बी का इक्वेशन ऑफ लाइन निकाल लूंगा, सॉरी ए बी का स्लोप निकाल लूंगा, स्लोप मिल गया। अब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर क्या होता है, इस लाइन को परपेंडिकुलर होता है, राइट। अब देखो मान लो इसके ऊपर मैं लिखता हूँ यहाँ पे ओ लिख देता हूँ, चलेगा, लिख दिया। अब यहाँ पर लिख देता हूँ मैं एम, इधर लिख देता हूँ एन, यहाँ पे कुछ क्यू लिख देता हूँ, ठीक है। अब इस चीज को समझना, मुझे क्या निकालना है, सारे के सारे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स का इक्वेशन निकालना है। अब किस तरीके से मैं निकाल सकता हूं, देखो सबसे पहले मैं ए बी का मान लो स्लोप निकाल लिया, मेरा एम आ गया, एम वन लिख देता हूँ, चलेगा, एम वन लिख दिया ए बी का स्लोप। दूसरा अब देखो जो ओ एम जो लाइन है जो क्या है, परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर लाइन का स्लोप क्या होता है दोस्तों, सिंपल सा दोनों का मल्टीप्लीकेशन होगा। मान लो ओ एम का स्लोप को मैं लिखता हूं वन डैश करके लिखता हूं, चलेगा, वो इक्वल टू कितना होगा, माइनस वन। तो एम वन डैश यानी कि ओ एम का स्लोप कितना मिल जाएगा, इसका स्लोप मुझे पता है, डिवाइड करूंगा तो मुझे एम वन डैश भी मिल जाएगा। क्लियर हुआ? तो मुझे स्लोप ऑफ लाइन ए बी मिल गई। अब मेरे पास देखो, मेरे पास स्लोप ऑफ लाइन ए बी है तो मेरे पास स्लोप ऑफ लाइन ओ एम आ गया। अब मेरे पास स्लोप ऑफ लाइन ओ एम है, अब मैं क्या करूंगा, देखो मेरे पास एक स्लोप है, दूसरा इस पॉइंट को निकालना है। इस पॉइंट को कैसे निकालेंगे, देखो ये दोनों, ये जो पॉइंट है ना एम, ए और बी के एकदम एग्जैक्टली बीचों बीच में आ रहा है। ये क्लियर हो रहा है? क्योंकि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का काम क्या होता है, किसी भी लाइन को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करना। तो मेरे को अगर इस पॉइंट, इस पॉइंट का अगर कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे, मेरे पास लाइन का स्लोप है, तो स्लोप पॉइंट फॉर्म का इस्तेमाल करूंगा और इक्वेशन ऑफ लाइन निकाल दूंगा। सेम वे में बचे हुए दो हैं, उनका भी मैं निकाल लूंगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं इस चीज को और आपको ज्यादा क्लियर होगा ये चीज। मैं इसको ऊपर उठा के रखता हूँ, ये इंपॉर्टेंट डायग्राम है, यहाँ पे मैंने रख दी। अब मैं सॉल्व करके दिखाता हूँ। मैं एक फाइंड करता हूँ, दो आपका टास्क है दोस्तों, कैसे करना है। देखो सबसे पहले मैंने क्या करना है, ए बी को वहां से उठाना है, थोड़ा सा नीचे ले लेता हूं अगर आपको दिख नहीं रहा होगा तो। ओके, सबसे पहले हम लोग ए बी लेंगे, तो slope of line A B find out करेंगे। Slope of line A B, A B लिखता हूं, कैसे निकलेगा, y2 minus y1 upon x2 minus x1। अच्छा यहां पर देखो ए बी सी नहीं है, हमें पी क्यू आर दिया हुआ है, सिंपली रिप्लेस करो पी क्यू आर के साथ। यहां पर लिखता हूं मैं पी क्यू एंड आर, तो यहां पर भी मैंने रिप्लेस किया किसके साथ, पी क्यू के साथ, तो पी क्यू। अब पी क्यू का स्लोप कितना होगा, देखो पी क्यू का स्लोप क्या हो जाएगा सिंपली, और यहाँ पर भी क्यू एक बार इसको भी रिप्लेस कर देते हैं, यहाँ पर एस लिख देते हैं, एस नहीं तो M N L, L M N लिख देते हैं, चलेगा। यहाँ पर पी क्यू का स्लोप फाइंड आउट करते हैं, कैसे मिलेगा दोस्तों, देखो पी क्यू के पॉइंट ये है, स्लोप मतलब क्या, y2 minus y one upon x two minus x one. तो y2 कितना है माइनस टू, एक्स वाई वन कितना है एट, तो हो जाएगा माइनस एट, ये कितना है फोर, ये कितना है माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस वन होने वाला है दोस्तों। माइनस टू माइनस एट कितना हो जाएगा simply minus ten, four minus minus plus, तो कितना हो जाएगा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा, कितना आ गया हमारा सिंपली माइनस टू आ गया इसका स्लोप, किसका, पी क्यू का लाइन, पी क्यू लाइन का स्लोप। अब अब क्या होगा, सिंपली क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पर सिंपली हमारा रिप्लेस कर देंगे हम लोग इसको किसके साथ, देखो स्लोप को रिप्लेस करेंगे, स्लोप ऑफ लाइन what, अभी हम लोग निकालेंगे स्लोप ऑफ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। कौन है वो, OM है। क्या है, OM। उसका स्लोप हम लोग कैसे निकालेंगे, सिंपली हमें पता है दोनों परपेंडिकुलर है, that means दोनों का स्लोप मल्टीप्लिकेशन में हमें कितना वैल्यू मिलेगा, माइनस वन मिलेगा। कितना मिलेगा, माइनस वन। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ slope of line OM multiply by slope of line, slope of line PQ equal to what, minus one, right है। इतना मैंने पहले ही बताया हुआ है। कोई भी दोनों अगर परपेंडिकुलर रहेंगी तो उनका स्लोप का मल्टीप्लिकेशन माइनस वन होता है। अब slope of line OM find out करना है तो उसको मैं वहीं पे रखता हूं, OM को वहीं पे रखा, इसका वैल्यू मुझे पता है कितना है, माइनस टू। सिंपली यहाँ पर माइनस वन के नीचे माइनस टू आएगा, माइनस माइनस प्लस, तो क्या हो जाएगा सिंपली वन अपॉइंट टू, क्या हो जाएगा वन अपॉइंट टू। अब मुझे इस लाइन का स्लोप पता है, ठीक है, किसका, OM का स्लोप मुझे पता है, लेकिन लेकिन मुझे पॉइंट एम नहीं पता है। तो मेरे पास अगर स्लोप है, मुझे पॉइंट एम मिला निकालना है, कैसे निकालूंगा, देखो मुझे पता है एम जो है पी क्यू के एग्जैक्टली मिडल में आएगा, किसके, पी क्यू के एग्जैक्टली मिडल में आएगा। तो जब मिडल में आ रहा है that mean उसका पॉइंट किस तरीके से निकालेंगे, by using mid point formula. तो मिड पॉइंट फॉर्मूला का यहाँ पर डालता हूँ, किसके लिए, एम के कोऑर्डिनेट के लिए। तो एम को मैं लिखता हूँ एक्स कॉमा वाई दो मिनट के लिए। तो क्या हो जाएगा, इसके कोऑर्डिनेट्स कैसे मिलेंगे हम लोग को, सिंपली वाई टू, फॉर्मूला क्या आता है, y one plus y two divided by two plus x one plus x one divided by two plus y two plus y one divided by two. X one कितना है माइनस वन, वाई वन कितना है plus four divided by two, x two कितना है एट, सॉरी ये कितना है हमारे पास, वाई वन कितना है एट, और यहाँ पर हमारा वाई टू कितना है minus two divided by two, ठीक है। अब यहाँ पर करते हैं इसको solve. Minus one plus four कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस वन प्लस फोर होगा हमारा, सिंपली हो जाएगा three, and three divided by two is what one point five. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा वन पॉइंट फाइव। यहाँ पर क्या हो जाएगा eight minus minus plus two, eight plus two is what ten, ten divided by two is what five. तो यहाँ पर पॉइंट क्या मिल गया हम लोग को वन पॉइंट फाइव कॉमा फाइव। तो ये कोऑर्डिनेट्स मिल गया कितने, वन पॉइंट फाइव कॉमा फाइव। इसी तरीके से हम लोग बाकी के भी निकाल सकते हैं। मैं एक का निकाल कर दिखा रहा हूं दोस्तों। अभी एम के मेरे को कोऑर्डिनेट्स मिल गए, मेरे पास एम के कोऑर्डिनेट्स आ गए, और मेरे पास है ना OM का स्लोप भी है। तो यूजिंग स्लोप पॉइंट फॉर्म से मैं इस इक्वेशन ऑफ लाइन निकाल सकता हूं इसका, ठीक है ना। हमें क्या कोऑर्डिनेट्स ऑफ एम, अब कोऑर्डिनेट्स ऑफ एम कैसे निकालेंगे दोस्तों, फटाफट से देख लो। आपको पता है एम जो है वो कहां पर लाई कर रहा है, mid point of what PQ पे। अब मिड पॉइंट का फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं, क्या हो जाएगा simply minus one plus four divided by two, और यहाँ पे क्या आ जाएगा eight minus two divided by two. Actually plus of minus होता है, तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, तो डायरेक्टली मैंने लिख दिया यहाँ पे। कोऑर्डिनेट्स क्या मिल जाएगा हम लोग को, माइनस वन प्लस फोर कितना हो जाएगा minus three, sorry plus three, और plus three divided by two कितना होगा वन पॉइंट फाइव होगा दोस्तों। यहाँ पर एट माइनस टू क्या होता है सिक्स, सिक्स डिवाइडेड बाई टू क्या होता है थ्री, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सिंपली थ्री। कोऑर्डिनेट्स मिल गया हम लोग को। हम लोग के, हम लोग को ना एम का कोऑर्डिनेट्स है, देखो एक पॉइंट मिल गया एमओ के ऊपर, एमओ जो लाइन है ना उसके ऊपर का एक पॉइंट मिल गया और उसका एक स्लोप है हमारे पास। तो यूजिंग स्लोप पॉइंट हम लोग उसका इक्वेशन निकाल सकते हैं दोस्तों, यस। तो equation of line, equation of line.
Equation of line by slope point form. तो equation of line by slope point form कैसे निकलेगा, देखो सिंपल है। यहां पर लिखेंगे हम लोग y minus y one equal to m, उसके बाद x minus x one. हमारे पास स्लोप है वन बाई टू, x है हमारे पास नहीं है, x को तो वैसे रखा जाता है, x1 है मेरे पास कितना माइनस वन पॉइंट फाइव, y है मेरे पास यस, y1 कितना है मेरे पास थ्री। सिंपल है, y minus three as it is रहेगा, y minus three as it is रहेगा, और यहाँ पर सिंपली टू आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। यहाँ मुझे क्या मिल जाएगा x minus one point five, ठीक है। अब टू से मल्टीप्लाई करो टू वाई, इससे मल्टीप्लाई करो तो कितना हो जाएगा माइनस सिक्स, और यहाँ पर आ जाएगा x minus one point five. X को y को ऐसे ले लो, एक काम करो तो x minus two y equal to sorry वहीं पर क्या है मेरा minus one point five plus six, क्या हो जाएगा x माइनस टू वाई, यहाँ पर आ जाएगा मेरा प्लस फोर पॉइंट फाइव। और अगर आपको इसको और अच्छे तरीके से लिखना है तो पूरे इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करो, two x minus four y plus nine equal to zero is required equation of line. अब मुझे क्या मिल गया, एक का मिल गया। अब मुझे क्या निकालना है, बाकी दो के। तो वो आपको टा, आपका टास्क है, आपको किस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सबसे पहले आपने क्या निकाला, पीक्यू निकाला था। पीक्यू क्या, पीक्यू का क्या निकाला, स्लोप। पीक्यू के स्लोप के हेल्प से हमने क्या निकाला, हमको पता है ओएम जो है पीक्यू को परपेंडिकुलर है, तो दोनों का स्लोप क्या होगा, माइनस नेगेटिव के साथ रेसिप्रोकल होगा। तो सिंपली मुझे वन अपॉइंट टू मिल गया। और मुझे पता है एम जो पॉइंट है पी के पी क्यू के मिड पॉइंट पर आ रहा है, तो मिड पॉइंट का इस्तेमाल करके मैंने उसके कोऑर्डिनेट निकाला। मेरे पास स्लोप है, मेरे पास पॉइंट है, स्लोप पॉइंट फॉर्म का इस्तेमाल किया और मुझे इक्वेशन ऑफ लाइन मिल गया। सिमिलरली मैं क्यू आर के टाइम पे ऐसा करूंगा और सेम टू सेम मैं पी आर के टाइम पे भी सेम वे में सॉल्व करूंगा, तो मुझे दो और दो और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर की इक्वेशन मिल जाएंगे। समझ में आ रहा है आपको? ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है, क्वेश्चन नंबर 15। यहां पर देखो क्या बोला हुआ है, हमें ना एक पॉइंट दिया हुआ है एन, क्या दिया हुआ है, एक पॉइंट दिया हुआ है एन, कितना बोला three comma minus four is the foot of the perpendicular. Perpendicular का क्या है, फुट, फुट यानी कि जहां पे वो एंड हो रहा ना एक लाइन के ऊपर, उसका क्या है, फुट है। अब देखते हैं किस तरीके से drawn from the origin to the line L. अब इस चीज को समझते हैं। मान लो सबसे पहले मेरा कोऑर्डिनेट सिस्टम में ड्रॉ करता हूं, फिर आपको ज्यादा क्लियर होगा। मैंने ये कोऑर्डिनेट सिस्टम यहाँ पे ड्रॉ किया, ठीक है। ये मेरी कौन सी एक्सिस हो गई, हॉरिजॉन्टल वाली एक्स एक्सिस हो गई, ओके, और वर्टिकल वाली मेरी क्या हो गई, वाई एक्सिस हो गई। चलो ये भी लिख दी मैंने। नीचे इसको थोड़ा सा ले लेते, थ्री कॉमा माइनस फोर चाहिए तो मैं जरा सा इसको थोड़ा नीचे खींचता हूँ, ठीक है, इसको नीचे ले लिया, ओके। अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ, देखो क्या आने वाला है, पॉइंट्स क्या है मेरे पास, मेरे पास पॉइंट है थ्री कॉमा माइनस फोर। तो थ्री कॉमा माइनस फोर, x की वैल्यू कितनी है, थ्री है, और y की वैल्यू कितनी है, माइनस फोर। तो x की वैल्यू थ्री, y की वैल्यू माइनस फोर यहाँ पर डालते हैं। अब x की वैल्यू थ्री कहां पर आएगी दोस्तों, मुझे बताओ फटाफट से, x की वैल्यू थ्री आपको लगता है कहां पे आएगी मुझे बताओ।
देखो x की वैल्यू थ्री वन टू थ्री यहां पर आ जाएगी, लेकिन y की वैल्यू माइनस फोर नीचे जाना पड़ेगा कि ऊपर नीचे, क्योंकि नेगेटिव y हो रहा है, राइट। अब नेगेटिव y हो रहा है तो उसको क्या करना पड़ेगा, हमें नीचे लेके जाना पड़ेगा। तो नीचे लेकर जाते हैं फटाफट से, y की वैल्यू हम लोग कोऑर्डिनेट्स बना लेते हैं और सॉल्व करते हैं इसको। देखो वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है। तो यहां पर मेरा क्या आ जाएगा, कोऑर्डिनेट आएगा। देखो x की value one two three and y की वैल्यू माइनस फोर, तो वन टू थ्री फोर, तो कोऑर्डिनेट्स मुझे यहां पर कुछ मिल जाएंगे। अब ये क्या है, एक परपेंडिकुलर का फुट है, परपेंडिकुलर का फुट है पॉइंट एन, तो यहां पर मैं एन लिख देता हूं, किसके ऊपर, लाइन एल के ऊपर। इसका मतलब समझो क्या है, एक परपेंडिकुलर आ रही इसके ऊपर, जहां पे से क्या पास हो रहा है, लाइन एल पास हो रहा है। तो यहां पर से सिंपली आपको लाइन एल को पास करना है। तो मैं यहां पर एक डिफरेंट कलर का पेन लेकर यहां पर मैं आपको लाइन एल ड्रॉ करके दिखाता हूं। तो मान लीजिए मेरी लाइन एल है, यहां से पास हो रही है, कहां से, यहां से। तो मैं सबसे पहले इसमें से लाइन एल पास कर देता हूं। और उसके बाद क्या बोला हुआ है, उसके बाद ये बोला हुआ है कि यहां पर पॉइंट इसके, ये लाइन एल है, इसका नाम क्या है, लाइन एल। अब इसके ऊपर क्या हो रहा है, जो पॉइंट एन है ना, ओरिजिन से क्या बना रहा है, परपेंडिकुलर बना रहा है। देखो from the origin to the line L क्या बना रहा है, परपेंडिकुलर। तो ओरिजिन से एन के ऊपर हम लोग क्या करेंगे, ओरिजिन से ओरिजिन से इसके ऊपर हम लोग क्या करेंगे, परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, तो हम लोग को ऐसे करके कुछ मिलेगा। तो ये रहा परपेंडिकुलर लाइन। अब यहां पर मेरा क्या हो गया, ये मेरा परपेंडिकुलर, राइट। मेरे पास ये क्या ओरिजिन है, ओरिजिन का कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, जीरो कॉमा जीरो होते हैं, ठीक है। यहां तक क्लियर है। मुझे फाइंड किसका करना है, लाइन एल का इक्वेशन फाइंड आउट करना है। कैसे करूंगा दोस्तों, देखो सबसे पहले मुझे पता है ये दोनों क्या है, परपेंडिकुलर है। अगर मैं इसका स्लोप निकाल लूंगा तो मुझे पता है इसका स्लोप क्या होगा, नेगेटिव रेसिप्रोकल होगा। क्या होगा, नेगेटिव रेसिप्रोकल। तो इसका स्लोप से मैं इसका स्लोप निकाल लूंगा, राइट। अब उसके बाद मेरा अप्रोच क्या होगा, मैं इक्वेशन ऑफ लाइन कैसे फाइंड करूं। तो मुझे मुझे पता लाइन एल का स्लोप मिल चुका है। अब उसके ऊपर का कोई एक पॉइंट मुझे पता है, देखो हाँ यहाँ पर देखो मुझे एक पॉइंट पता है, तो इस यूजिंग स्लोप पॉइंट फॉर्म मैं इस इक्वेशन ऑफ लाइन एल का निकाल सकता हूँ कि नहीं निकाल सकता हूँ, निकाल सकता हूँ, राइट। अब मैं इसको सॉल्व करता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा साइड में करता हूँ और यहाँ पे मैं सिंप्लीफिकेशन करके दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले हम लोग निकालेंगे slope, sorry equation slope of line क्या, slope of line O N, slope of O N, O N क्या हो जाएगा, सिंपल देखो y2 two minus Y one यानी कि three minus zero upon minus four minus zero, तो कितना हो जाएगा थ्री अपॉन माइनस फोर। अब मुझे पता है दो, देखो ओ एन और लाइन एल दोनों क्या परपेंडिकुलर, तो slope of line O N multiply by slope of line L कितना हो जाएगा, माइनस वन मल्टीप्लाई में हो जाएगा। लेकिन मुझे पता है स्लोप ऑफ लाइन क्या है, थ्री बाय माइनस फोर, तो स्लोप ऑफ लाइन आराम से मिल जाएगा। यहाँ पे स्लोप ऑफ लाइन एल कैसे मिल जाएगा, सिंपली इसको उधर भेजेंगे, सिंपली इसको उधर भेजेंगे, नेगेटिव माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई होगा और मुझे सॉल्यूशन दे देगा किसका, स्लोप ऑफ लाइन एल का। तो कैसे मिला मुझे slope of line L, slope of line L. यहाँ पे लिखा फोर, यहाँ पे डिवाइड में, यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा तो मल्टीप्लाई और minus minus plus four upon ये थ्री यहाँ पर नीचे आ गया, तो स्लोप ऑफ लाइन एल भी आप लोग को मिल गया। अब आपको पता है स्लोप पता है, अब उसके ऊपर का एक पॉइंट पता है कौन सा, एन। तो यहाँ पे मुझे पॉइंट भी पता है, पॉइंट क्या दिया है मुझे थ्री कॉमा माइनस फोर, उसको मैं लिख देता हूँ x one comma y one लिख देता हूँ। तो मुझे स्लोप पता है, मुझे पॉइंट पता है, यूजिंग इक्वेशन ऑफ लाइन किसका, slope of point, slope point form से मैं निकाल सकता हूँ। तो equation of line using slope point form, slope point form कैसे निकलेगा, y minus y one equal to m into x minus x one. Y हम लोग को पता नहीं है, वाई वन पता है कितना होता है, y, वाई वन हमें पता है कितना, माइनस फोर, तो यहाँ पे माइनस फोर लिख दिया। एम मुझे पता है यस कितना, फोर अपॉन थ्री, ओके। और एक्स, एक्स को वैसे रखना है, एक्स वन कितना है मेरे पास, थ्री है। थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें, सॉल्यूशन आपके सामने है। देखो कैसे, पूरे इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या जाएगा, थ्री वाई प्लस फोर, इसको मल्टीप्लाई करो फोर एक्स माइनस थ्री वैसे हो जाएगा। अब थ्री फोर जा, सॉरी थ्री इंटू वाई, वाई थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर एक्स माइनस ट्वेल्व, सबको उस साइड ले लो, फोर एक्स माइनस थ्री वाई क्या है, minus three y minus twelve, और ये इधर आएगा तो ये भी क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व इक्वल टू जीरो। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर देंगे, four x minus three y यहाँ पर क्या आ जाएगा, minus twenty four equal to zero, that is required equation of line L. ऐसे कर दो, यहाँ पर लिख दो required equation of line L, ठीक है। तो होप ये सारे क्वेश्चन आपको समझ में आएंगे। ये क्वेश्चन बड़ा ही इजी था। ऐसे पिछले जो अपन ने क्वेश्चन सॉल्व किया ना दोस्तों, जहां पे हम लोग ने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का फाइंड किया कैसे इक्वेशन ऑफ लाइन। अब क्वेश्चंस में आपको ना अल्टीट्यूड का पूछ सकता है, ऑर्थो सेंटर का कोऑर्डिनेट पूछ सकता है, और ये बहुत सारी चीजें पूछ सकती है। तो सेम वे में आपको सिंप्लीफाई करना है। आपको अगर बोला किसका, अगर परपेंडिकुलर नाम सुनाई देती है तो क्या करने का, परपेंडिकुलर वे में सॉल्व करने का, मतलब क्या, M one multiply by M two is equal to minus one का इस्तेमाल करके ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन मिला तो डरना नहीं, इस वे ही में जो हम लोग ने पिछले क्वेश्चन सॉल्व किया ना उस वे में सॉल्व करना है, ठीक है। तो होप ये सारे क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे, होप ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो like the video, share the video and subscribe our channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे इसके आगे वाला जो एक्सरसाइज है ना, एक्सरसाइज नंबर 5.4, उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए stay tuned and good bye.